alia bhatt भारतीय मूल की ब्रिटिश अभिनेत्री हैं, जो मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में काम करती हैं। उन्हें परेशान करने वाली परिस्थितियों में महिलाओं के किरदार निभाने के लिए जाना जाता है। उन्हें कई पुरस्कार मिले हैं, जिनमें एक राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और छह फिल्मफेयर पुरस्कार शामिल हैं। जन्म 15 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे, आयु 31 वर्ष, मुंबई। जीवन साथी रणबीर कपूर, विवाह 2022। बच्चे एक। Parents Mahesh Bhatt, Soni Razdan. Siblings Pooja Bhatt, Shaheen Bhatt, Rahul Bhatt. Alia Bhatt net worth 550 crore rupees. प्रारंभिक जीवन और पृष्ठभूमि। alia bhatt का जन्म 15 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को भारत में हुआ था। उनका जन्म भट्ट परिवार में भारतीय फिल्म निर्देशक महेश भट्ट और ब्रिटिश अभिनेत्री सोनी राजदान के घर हुआ था। उनके पिता गुजराती वंश के हैं और उनकी मां कश्मीरी पंडित और ब्रिटिश जर्मन वंश की हैं। उनके पास ब्रिटिश नागरिकता है। उनकी एक बड़ी बहन शाहीन और दो सौतेले भाई बहन पूजा और राहुल भट्ट हैं। अभिनेता इमरान हाशमी और निर्देशक मोहित सूरी उनके चचेरे भाई हैं, जबकि निर्माता मुकेश भट्ट उनके चाचा हैं। उनकी शिक्षा जमनाबाई नरसी स्कूल में हुई थी, लेकिन अभिनय को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने बारहवीं कक्षा छोड़ दी थी। अपने बचपन के बारे में बताते हुए भट्ट ने कहा, मेरी परवरिश काफी हद तक सामान्य और सादगीपूर्ण रही। मुझे वो सुख नहीं मिले जो लोग मानते हैं कि मुझे मिल सकते थे क्योंकि मैं महेश भट्ट की बेटी हूँ। बड़े होने पर उनका अपने पिता के साथ कोई करीबी रिश्ता नहीं था। राजदान ने कहा है कि उन्होंने अपने बच्चों को ज्यादातर एकल माता-पिता के रूप में पाला क्योंकि उनके पति उनके जीवन में ज्यादा दिलचस्पी नहीं लेते थे। भट्ट ने कहा है कि एक बच्चे के रूप में उन्हें उनकी कमी महसूस नहीं हुई क्योंकि मेरे पास वास्तव में वे नहीं थे। उन्होंने कहा कि जब वे अभिनेत्री बनी तभी उनके बीच एक करीबी रिश्ता विकसित हुआ। भट्ट छोटी उम्र से ही अभिनय करने की ख्वाहिश रखती थी और उन्होंने कहा कि उन्हें पहली बार अपनी रुचि का एहसास किंडरगार्टन में स्कूल के गाना बजाने वालों के लिए रिहर्सल करते समय हुआ था। उन्होंने जल्द ही श्यामक डावर के संस्थान में नृत्य की शिक्षा शुरू कर दी। उनकी पहली अभिनय भूमिका पाँच साल की उम्र में उनके पिता की प्रोडक्शन वेंचर संघर्ष 1999 में थी, जिसमें उन्होंने कुछ समय के लिए प्रीति जिंटा के चरित्र के युवा संस्करण की भूमिका निभाई थी। अपने अनुभव के बारे में बात करते हुए उन्होंने बाद में टिप्पणी की, मुझे शूटिंग के बारे में ज्यादा याद नहीं है। मैं केवल भोजन के लिए सेट पर जाती थी। नौ साल की उम्र में उन्होंने संजय लीला भंसाली की फिल्म ब्लैक 2005 में एक भूमिका के लिए ऑडिशन दिया, लेकिन उन्हें यह भूमिका नहीं मिली। तीन साल बाद भंसाली ने आजीविका प्रारंभिक कार्य 2012 से 2015।
भट्ट को पहली बार प्रमुख भूमिका 2012 में करण जौहर की किशोर film student of the year में मिली थी, जिसमें उनके साथ नवोदित अभिनेता सिद्धार्थ मल्होत्रा और वरुण धवन थे। उन्होंने 500 लड़कियों के साथ ऑडिशन दिया और जौहर ने उन्हें इस शर्त पर कास्ट किया कि वह 16 किलो 35 पाउंड वजन कम करें, जो उन्होंने तीन महीने में पूरा किया। उन्होंने एक प्रेम त्रिकोण में शामिल एक परिष्कृत किशोरी की भूमिका निभाई। हिंदुस्तान टाइम्स की अनुपमा चोपड़ा ने उनके चरित्र और जौहर की कभी खुशी कभी गम 2001 में करीना कपूर की भूमिका के बीच समानता का उल्लेख किया, लेकिन कहा कि उनका प्रदर्शन हत्यारे रवैये के बिना था। द हॉलीवुड रिपोर्टर की लिसा त्सेरिंग ने उन्हें एक वॉशआउट के रूप में खारिज कर दिया। न केवल वह डांस नंबरों में अनाकर्षक है। स्टूडेंट ऑफ द ईयर की आलोचनात्मक प्रतिक्रिया से निराश भट्ट एक बेहतर भूमिका निभाने की इच्छुक थीं। उन्हें यह इम्तियाज अली की रोड फिल्म हाईवे 2014 में मिला, जिसमें उन्होंने एक अमीर परिवार की एक युवती की भूमिका निभाई थी, जिसका अपहरण होने के बाद उसके अपहरणकर्ता रणदीप हुड्डा द्वारा अभिनीत के प्रति स्टॉकहोम सिंड्रोम विकसित हो जाता है। उन्होंने अपनी हिंदी सुधारने के लिए उच्चारण की शिक्षा ली और उन्हें इस भूमिका की भावनात्मक और शारीरिक आवश्यकताओं से चुनौती मिली। अली ने फिल्म को क्रमिक रूप से शूट किया और भट्ट की प्रतिक्रियाओं के आधार पर सेट पर कई दृश्यों में सुधार किया गया। उन्होंने कहा है कि उनके चरित्र की यात्रा के कई पहलू उनके अपने पहलुओं को दर्शाते हैं, क्योंकि यह पहली बार था जब उन्होंने ऐसी स्थितियों का अनुभव किया जो उनके अपने विशेषाधिकार प्राप्त पालन पोषण से अलग थीं। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, हालांकि भट्ट ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए फिल्मफेयर क्रिटिक्स अवार्ड जीता और समारोह में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए नामांकन भी प्राप्त किया। वह अगली बार विकास बहल की महिला सुरक्षा पर बनी लघु फिल्म गोइंग होम में दिखाई दी। जौहर की कंपनी धर्मा प्रोडक्शंस के साथ अपने सहयोग को जारी रखते हुए भट्ट ने रोमांटिक फिल्मों दो स्टेट्स और हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया दोनों 2014 में अभिनय किया। पूर्व चेतन भगत के इसी नाम के उपन्यास का रूपांतरण था और दो प्रबंधन छात्रों के बारे में है, जिन्हें अपने माता पिता को अपने रिश्ते के बारे में समझाने में परेशानी होती है। एक जिद्दी तमिल लड़की की भूमिका के लिए उन्होंने एक शिक्षक की मदद से तमिल में अपनी लाइनें बोलना सीखा। द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने भट्ट की सराहना की, उन्हें आश्चर्य और सरल और ताज़ा और स्वाभाविक करार दिया।
उन्होंने शशांक खेतान द्वारा निर्देशित हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया में एक पंजाबी लड़की की भूमिका निभाई, जिसका उसकी शादी से पहले एक अफेयर होता है। इंडिया टुडे के लिए लिखते हुए रोहित खिलनानी ने सोचा कि भट्ट ने अब तक के अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक पेश किया है। हालाँकि मिंट की नंदिनी रामनाथ ने उनमें सूक्ष्मता की कमी पाई। उन्होंने लिखा कि वह संवाद और क्रियाओं के माध्यम से अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में अधिक सहज थीं। दोनों फिल्में व्यावसायिक रूप से सफल रहीं। प्रत्येक ने दुनिया भर में एक रुपया बिलियन यूएस तेरह मिलियन डॉलर से अधिक की कमाई की। 2014 में उनकी उपलब्धियों ने उनके करियर को स्थापित किया। भट्ट ने रोमांटिक कॉमेडी शानदार के लिए बहल के साथ फिर से काम किया। 2015 में रिलीज हुई इस फिल्म में शाहिद कपूर और भट्ट को अनिद्रा से पीड़ित व्यक्ति के रूप में दिखाया गया है, जो एक डेस्टिनेशन वेडिंग के दौरान प्यार में पड़ जाते हैं। मुंबई मिरर के कुणाल गुहा ने फिल्म की आलोचना की और लिखा कि भट्ट अपने किरदार में जान डाल देती हैं, लेकिन इस फिल्म में कुछ भी नहीं डाल पाती हैं। फिल्म ने व्यावसायिक रूप से अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। व्यक्तिगत जीवन। भट्ट को अक्सर हिंदी फिल्म उद्योग में भाईभतीजावाद का लाभ उठाने के लिए ऑनलाइन ट्रोलिंग सहित नकारात्मक ध्यान का सामना करना पड़ा है। जब उनसे पूछा गया कि वह इससे कैसे निपटती हैं, तो उन्होंने कहा, बेशक मुझे बुरा लगा, लेकिन बुरा महसूस करना उस काम के लिए चुकाई जाने वाली एक छोटी सी कीमत है जिसके लिए आपको सम्मान और प्यार मिलता है। यह आलोचना जौहर तक भी फैली हुई है, जो अक्सर उनकी सार्वजनिक रूप से प्रशंसा करते हैं और उन्हें अपनी अधिकांश प्रस्तुतियों में कास्ट करते हैं। उनके आलोचकों का मानना है कि यह पक्षपात अन्य अभिनेत्रियों के अवसरों की कीमत पर आता है। जौहर ने भट्ट की अपनी प्रशंसा का बचाव करते हुए कहा कि वह उनके प्रति माता-पिता जैसा महसूस करते हैं। 2014 में जौहर के talk show coffee with Karan में उपस्थिति के दौरान भट्ट ने पृथ्वीराज चौहान को भारत के राष्ट्रपति के रूप में गलत नाम दिया। इससे भट्ट की आईक्यू की व्यापक ट्रोलिंग हुई, जिसे पत्रकार मालविका सांघवी ने गूँगी गोरी स्टीरियोटाइप का विस्तार बताया। भट्ट ने ऑल इंडिया बकचोद के लिए एक व्यंग्यात्मक यूट्यूब वीडियो में अभिनय करके इसका मुकाबला किया, जिसका नाम Alia Bhatt genius of the year था। सांघवी ने कहा कि खुद का मजाक उड़ाकर भट्ट ने अपने सभी आलोचकों का मुकाबला करने में कामयाबी हासिल की और वास्तव में खुद को उनके बीच प्रिय बना लिया। अपने करियर की शुरुआत में भट्ट अपने निजी जीवन पर चर्चा करने से हिचकिचाती थी। उन्होंने कहा कि वह कभी भी अपने रिश्तों के बारे में सार्वजनिक रूप से बात नहीं करेंगी। मीडिया की अटकलों के बावजूद उन्होंने अभिनेता सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ डेटिंग के बारे में बात नहीं की, लेकिन 2019 में उनके टूटने के बाद अपने बंधन के बारे में बात की। 2018 में ब्रह्मास्त्र में उनके सहकलाकार रणबीर कपूर ने खुलासा किया कि वह और भट्ट डेटिंग कर रहे थे।
उन्होंने 14 अप्रैल 2022 को मुंबई में अपने अपार्टमेंट में एक पारंपरिक हिंदू समारोह में शादी की। उसी साल 6 नवंबर को उन्होंने अपनी बेटी को जन्म दिया। 2022 तक भट्ट मुख्य रूप से मुंबई में रहती हैं और उनका लंदन में एक घर भी है।